आजकल जब भी मॉडर्न किचन बनाने की बात आती है तो हमारे सामने kitchen trolly के रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। जैसे कि अगर हम बास्केट की ही बात कर लेते हैं तो बास्केट में हमारे सामने टेंडम बास्केट, वायर बास्केट ऐसे दो ऑप्शन होते हैं। और ये जो मॉडर्न किचन है, इन्हें बनवाने के लिए आपके सामने फैक्ट्री मेड modular kitchen और कारपेंटर मेड modular kitchen ऐसे भी ऑप्शन आ जाते हैं। हालाँकि इनमें से आपके लिए सबसे बेस्ट विकल्प कौन सा होगा, इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना के रखी है। पर जब बात आती है आपके kitchen cabinet के फिनिशिंग की, तो इसमें भी आपके सामने बहुत सारे विकल्प आ जाते हैं, जैसे कि painted kitchen cabinet, natural finish kitchen cabinet, laminate finish kitchen cabinet, veneer kitchen cabinet, पांच लैक्वेयर kitchen cabinet और छह acrylic kitchen cabinet और सबसे आखिर में आ जाता है ग्लेज kitchen cabinet. अब ये सभी ऑप्शन आपके kitchen cabinet के फिनिशिंग के लिए आपके सामने होते हैं, पर इनमें से दो सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला जो कि है laminate finish kitchen cabinet और दूसरा जो कि है acrylic kitchen cabinet. तो आज के इस वीडियो में हम इन दोनों के बारे में जानने वाले हैं। हम ये जानेंगे कि इन दोनों में से सबसे ज्यादा ड्यूरेबल कौन सा ऑप्शन रहेगा, इनमें आपको कौन कौन से कलर मिलते हैं, इनकी फिनिशिंग कैसी होती है, और एक इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है जो कि है क्लीनिंग और मेंटेनेंस के हिसाब से आपके लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा रहेगा। और आपके लिए यह भी जानना जरूरी है कि इन दोनों में कॉस्ट का आखिर कितना डिफरेंस होता है और अगर आप कॉम्बिनेशन में इसका इस्तेमाल करना चाहते हो तो किस तरीके से आप इनका इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हो तो आपको आपके kitchen cabinet की जो फिनिशिंग है उसके लिए एक बेस्ट ऑप्शन चुनने में मदद होगी। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इन दोनों kitchen cabinet को किस मटेरियल से बनाया जाता है। तो जहां तक बात आती है acrylic kitchen cabinet की, तो उन्हें पॉलीमर फाइबर का इस्तेमाल करते हुए बनाया जाता है। अब इसका जो लुक है वो लैकर फिनिश की तरह दिखाई देता है। दूसरी तरफ जो लैमिनेटेड kitchen cabinet है उन्हें बनाने के लिए फ्लैट पेपर और प्लास्टिक रेजिन इन दोनों का इस्तेमाल किया जाता है। इन दोनों को एक साथ प्रेस किया जाता है हाई प्रेशर ऑटोमेटिक मशीन की मदद से। इसका जो ऊपरी लेयर होता है उसे कलर और डेकोरेटिव पैटर्न से प्रिंट किया जाता है। अब ये जो लैमिनेट किचन कैबिनेट्स होते हैं इनके भी दो टाइप होते हैं। पहला होता है हाई प्रेशर लैमिनेट, जिसे बनाने के लिए प्लाईवुड का इस्तेमाल किया जाता है, और जो लो प्रेशर लैमिनेट होता है उसे बनाने के लिए एमडीएफ बोर्ड या फिर पार्टिकल बोर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पर अगला पॉइंट आ जाता है जो कि है फिनिशिंग। फिनिशिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो acrylic kitchen cabinet होते हैं उनकी जो फिनिशिंग होती है वो बहुत ही हाई ग्लॉस होती है। उनकी अपनी एक चमक होती है जिस वजह से आपका किचन का लुक नए जैसा हमेशा दिखाई देता है। जो हाई एंड किचन होते हैं वहां पर खास करके acrylic kitchen cabinet का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो acrylic kitchen cabinet होते हैं इनकी जो फिनिशिंग होती है वो ज्यादा रिफ्लेक्टिव होती है, जिस वजह से आपको ज्यादा ग्लॉसीनेस इन kitchen cabinet में दिखाई देता है। और अगर हम लैमिनेट किचन कैबिनेट्स की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर भी ग्लॉसी फिनिश मिलती है, साथ में मैट फिनिश भी आपको अवेलेबल होती है। अब ये जो लैमिनेट के पैनल होते हैं वो इतने रिफ्लेक्टिव नहीं होते हैं, जिस वजह से एक्रेलिक इतना ग्लॉसीनेस आपको लैमिनेट में दिखाई नहीं देता। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है ड्यूरेबिलिटी। अगर हम acrylic kitchen cabinet की बात करते हैं तो इसका जो कलर और ग्लॉसीनेस है, उसमें आपको सालों साल तक कोई भी फर्क नहीं दिखाई देगा, यानी कि फिनिशिंग जल्दी खराब नहीं होती है और इनका कलर भी जल्दी डल नहीं होता। पर यहाँ पर रोजमर्रा के काम करते समय हल्के फुल्के स्क्रैच आपको इन पैनल के ऊपर दिखाई दे सकते हैं। तो दूसरी तरफ जो laminate kitchen cabinet होते हैं वो बहुत ही मजबूत होते हैं। रेगुलर इस्तेमाल करने के बाद भी इनके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है, जैसे कि टूट फूट जैसी समस्या हुई या फिर इनके ऊपर स्क्रैच भी जल्दी विजिबल नहीं होते हैं। तो ये एक बड़ा एडवांटेज laminate finish के साथ आता है, साथ में इसका भी कलर जल्दी डल नहीं होता। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है colour and variety. Acrylic kitchen cabinet में आपको कलर में बहुत सारी टाइप की वैरायटी मिल जाती है, खास करके ग्लॉसी और मिरर फिनिश में। और दूसरी तरफ जो laminate kitchen cabinet है उनमें आपको कलर में तो बहुत सारी वैरायटी मिलती है, साथ में जो फिनिशिंग है उनमें भी बहुत सारे टाइप की वैरायटी आपको मिलती है, जैसे कि मैट फिनिश, ग्लॉसी फिनिश और अल्ट्रा ग्लॉसी फिनिश। इस तरह की फिनिशिंग भी आपको मिलती है और इनमें आपको बहुत सारे टाइप के टेक्सचर भी अवेलेबल होते हैं, जैसे कि wooden texture, metal texture, stone texture, इस तरह के और भी ऑप्शन आपको लैमिनेट में मिल जाते हैं। और जहां तक बात आती है रिपेयर और मेंटेनेंस की, तो acrylic kitchen cabinet के ऊपर स्क्रैच जल्दी विजिबल होते हैं, तो इसी वजह से उन्हें ध्यानपूर्वक हैंडल करना पड़ता है। रेगुलरली उन्हें क्लीन करना जरूरी होता है, क्योंकि इनके ऊपर दाग धब्बे जल्दी दिखाई देते हैं और उंगलियों के निशान भी इनके ऊपर जल्दी विजिबल होते हैं, तो इसी वजह से इन्हें रेगुलरली क्लीन करना पड़ता है। और जब भी आप इन्हें क्लीन करते हो तो क्लीन करते समय कुछ सावधानियां आपको जरूर रखनी चाहिए, जैसे कि जो ग्लास क्लीनर स्प्रे होते हैं या फिर जिन क्लीनरों में अमोनिया का इस्तेमाल किया जाता है उनसे आपको इन्हें क्लीन बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप ऐसी चीजों का इस्तेमाल एक्रेलिक कैबिनेट के ऊपर करते हो तो इसकी वजह से एक्रेलिक पैनल की जो फिनिशिंग है वो डल हो जाती है और उनका कलर जो है वो हल्का पीला पड़ने लगता है। और जो laminate finish होती है उनके ऊपर उंगलियों के निशान जल्दी दिखाई नहीं देते हैं, पर यहाँ पर इन्हें भी क्लीनिंग की आवश्यकता होती है। इन दोनों ही कैबिनेट को क्लीनिंग करना बहुत ही आसान होता है। और ये जो लैमिनेट होता है अगर कोने से उखड़ जाता है तो ऐसे वक्त में आपको पूरा पैनल जो है उसे बदलवाना पड़ सकता है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि आपको डिसाइड करने में मदद करेगा कि आपको कौन से कैबिनेट की तरफ जाना चाहिए, वो है कॉस्ट। यहाँ पर ये जो दो kitchen cabinet है इनके कॉस्ट में अच्छा खासा डिफरेंस आ जाता है। जहां तक बात आती है acrylic kitchen cabinet की, तो उसका कॉस्ट आपको पंद्रह सौ रुपए पर स्क्वायर फीट से लेके पैंतीस सौ रुपए पर स्क्वायर फीट तक मिल सकता है। और वहीं पर जो laminate finish होती है उसका कॉस्ट आपको आठ सौ रुपए पर स्क्वायर फीट से लेके सोलह सौ रुपए पर स्क्वायर फीट तक मिल सकता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि इन दोनों के कॉस्ट में अच्छा खासा डिफरेंस आ जाता है। तो यहाँ पर ये पॉइंट डेफिनेटली जाता है laminate kitchen cabinet के तरफ। अब बात करते हैं कि आपके लिए सबसे बढ़िया विकल्प कौन सा होगा। देखिए दोस्तों, ये डिपेंड करता है आपके जरूरत और बजट के ऊपर। अगर आप चाहते हो आपका किचन हाई एंड दिखाई दे, ग्लॉसी फिनिश आपको चाहिए, तो ऐसे वक्त में आप एक्रेलिक किचन पैनल के तरफ जा सकते हो। वहीं पर अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है, ऐसे वक्त में आप laminate finish के तरफ जा सकते हो।
लैमिनेट लगवाने के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि ये बहुत ही ड्यूरेबल होता है, इजी टू क्लीन होता है, इसमें आपको बहुत सारे टाइप के टेक्सचर, डिजाइन और कलर्स भी अवेलेबल होते हैं। और मेरा रिकमेंडेशन आपको ये रहेगा, जब भी आप laminate kitchen cabinet लगवाने के बारे में सोचते हो, ऐसे समय में आपको हाई प्रेशर वाले लैमिनेट का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसमें कि प्लाईवुड का इस्तेमाल होता है, जो कि ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं। और कुछ जगह पर ऐसा भी कॉम्बिनेशन किया जाता है कि जो ऊपरी कैबिनेट्स है उनके लिए एक्रिलिक पैनल का इस्तेमाल किया जाता है और जो निचले कैबिनेट्स होते हैं उनके लिए लैमिनेट पैनल का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब इन दोनों को कंपेयर करने के बाद आप अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हो। तो आप अपने किचन कैबिनेट्स के लिए कौन से पैनल को लगवाना पसंद करोगे, एक्रेलिक या फिर लैमिनेट? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।